बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, welcome to my channel. आज की वीडियो में हम आपको सिंपल इजी पैटर्न पे बना हुआ 3D design बनाना बताएंगे। आ, इस डिज़ाइन को आप शॉल, मफलर, बेबी ब्लैंकेट्स किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हो। सबसे पहले हम स्लिप नोट लगाएंगे, इसके बाद काउंट करते हुए बेसिक हम चेन लगाएंगे। One two three four and five. तो फाइव के मल्टीपल्स में आपको फाउंडेशन चेन बना लेनी है। जितना भी आपका प्रोजेक्ट की लेंथ है उसी हिसाब से आप फाइव के मल्टीपल्स में बेसिक जो चेन्स है उसको कंप्लीट कर लीजिए। अब हमें ये तीन चेन एक्स्ट्रा लेनी है, ठीक है। तीन चेन हम एक्स्ट्रा बनाएंगे, one two and three. Three chain extra बनाने के बाद अब फर्स्ट वाली चेन को आपने स्किप करके सेकंड वाली चेन में क्रोशा डालेंगे बिना बल के, स्लिप स्टिच करेंगे, ठीक है। इस तरीके से पीछे वाले थ्रेड को लेंगे और जो क्रोशो में लूप्स है इसके बीच में से हम निकाल देंगे। स्लिप स्टिच करने के बाद अब इसके ऊपर हमें फाइव चेन लेनी है, one two three four and five. Okay, पांच चैन कंप्लीट करने के बाद नेक्स्ट जो हम अपना लूप्स बनाएंगे वो डबल ट्रिपल क्रोशिया पे बनाएंगे। तो तीन बार आपने क्रोशिया के ऊपर थ्रेड को रैप कर लेना है। एक हमारा लूप्स ऑलरेडी क्रोशिया में है और तीन बार हमने क्रोशिया के ऊपर थ्रेड को रैप कर लिया है। अब नेक्स्ट चैन स्टिच में डालेंगे और दो दो करते हुए हमें चार बार में अपने फंदे ओवर कर लेनी है। तो इस तरीके से हमारा डबल ट्रिपल क्रोशिया कंप्लीट हो जाएगा। अगेन हमें थ्री टाइम्स में क्रोशिया के ऊपर थ्रेड को रैप कर लेना है और नेक्स्ट चैन स्टिच में डालेंगे। रिपीट हमें दो दो करते हुए फोर टाइम्स में अपने जो लूप्स हैं वो ओवर करके डबल ट्रिपल क्रोशिया को कंप्लीट कर लेना है। तो फर्स्ट रो हमारी सेम डबल ट्रिपल क्रोशिया पे बनेगी। सेम तरीके को फॉलो करते हुए आपने फर्स्ट रो इसकी कंप्लीट कर लेनी है। ओके, हम कंप्लीट करने के बाद फिर आपको दिखाते हैं कि आगे जो हमारी सेकंड रो है वो किस तरीके से बनेगी। फर्स्ट रो हमने कंप्लीट कर ली है। अब इसकी सेकंड रो हम आपको बनाना बताएंगे। पहले एक चैन लगाएंगे। एक चैन लगाने के बाद वर्क को दूसरी साइड पे आपने टर्न कर लेना है। अब फर्स्ट वाले स्टिच में डालेंगे। फर्स्ट वाले स्टिच में डाल के हम सिंगल क्रोशा बनाएंगे। दो लूप्स हैं, दोनों को एक के साथ ओवर करना है। नेक्स्ट स्टिच में डालेंगे, यहाँ भी हमें सिंगल क्रोशा बनाना है। तो सेकंड रो जो है वो पूरी सिंगल क्रोशा पे बनेगी। जितना भी आपके पास स्टिच है सब में क्रोशा डाल के आपने इस तरीके से सिंगल क्रोशा को बनाते हुए पूरी रो को, सेकंड रो को कंप्लीट कर लीजिए। अब लास्ट के जो दो स्टिच हैं वो हम आपको रिपीट बना के दिखा देती हैं।
लास्ट में हमारे पास फाइव चेन का लुप्स है, तो इसकी फिफ्थ वाली चेन में हम सिंगल क्रोशा इस तरीके से बना के पूरा कंप्लीट कर लेंगे। अब हम इसमें थर्ड रो को बनाना स्टार्ट करेंगे। तो पहले आपको दो चेन लगानी है, टू चेन्स लेके वर्क को दूसरे साइड पे टर्न करना है और सेम स्टिच में यानी कि फर्स्ट वाले स्टिच में आपको क्रोशा डाल के डबल क्रोशा बना लेना है। दो चैन और वन डबल क्रोशा का एक छोटा सा सर्कल बन जाएगा। अब इसी सर्कल में हमें अपने वर्क को बनाना है। पहले एक चैन लेके वर्क को दूसरी साइड पे हम टर्न कर लेंगे। अब हमें थोड़ा सा लंबाई की शेप में इस तरीके से लुप्स अपना क्रोशा में बनाना है। इसके बाद बल लगा के हम सर्कल में डालेंगे और one two three four five six and seven. तो सेवन टाइम्स में हमने अपने लुप्स बना ली हैं। अब दो दो करके हमें ओवर करनी है। एक बार हो गया, अब फिर से दो लुप्स लेंगे, दो बार, तीन बार, चार, पाँच, छः, सात और लास्ट में आठ। ये जो आठवां हमारा लुप्स है वो हमने स्टार्टिंग में क्रोशा में बना लिया था। तो आठ बार में हमने अपने लुप्स ओवर करने के बाद वर्क को दूसरी साइड पे टर्न करना है और सेम गैप में हमें फोर टाइम में अपने लुप्स बना लेनी है। One two three four, four time में अपने लुप्स हमने बना ली हैं। अब दो दो करते हुए हमें फोर टाइम में अपने जो लुप्स हैं वो ओवर करनी है। सेम तरीके से हम करेंगे। एक बार हो गए, दो, तीन, चार और देखिए दो दो लुप्स हैं क्रोशा में, चार बार में हमने ओवर कर लिए, दो लुप्स हैं, दोनों को देखें और सेकंड वाला जो लुप्स है फर्स्ट वाले के बीच में से हम निकाल देंगे। तो हमारा first three D leaves design का जो पैटर्न है वो बन चुका है। अब इसको ज्वाइन किस तरीके से करना है देखिए हम फर्स्ट वाला जो हमारा फाइव चेन का लुप्स है इसे आपने स्किप करके नेक्स्ट जो फाइव डबल ट्रिपल क्रोशे हैं उसे आपने काउंट करनी है। ठीक है, इस तरीके से अलग कर लेंगे पांच लुप्स, फाइव लुप्स हम इस तरीके से काउंट करके अलग करेंगे। और ये देखें यहाँ पे देखें फाइव स्टिच के बाद ये आपको बीच में आपने गैप कर लेना है और इसमें स्लिप स्टिच से इसको बंद करना है फर्स्ट डिज़ाइन को। अब देखें सेम स्लिप स्टिच के ऊपर दो चेन लगाएंगे हम, दो चैन लगा के सेम गैप में, यहाँ पे हमने दो चैन बनाई है ना, सेम गैप में हम डालेंगे और डबल क्रोशिया का जो लुप्स है वो हम बना लेंगे। जैसे हमने फर्स्ट दो चैन और वन डबल क्रोशिया का सर्कल बनाया है, सेकंड को भी सेम बनाएंगे। अब एक चैन लगा के वर्क को दूसरी साइड पे आपने टर्न कर लेना है और इस सर्कल में भी सेम आपको सेवन टाइम्स में अपने लुप्स बना के कंप्लीट करनी है और फिर दो दो करते हुए हम इसको आठ टाइम में अपने जो लुप्स है वो ओवर करके हम डिज़ाइन की जो फर्स्ट साइड है वो बना लेंगे। ठीक है, एक हो गया, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और लास्ट में आठ। ठीक है, एट टाइम्स में हमने अपने लुप्स ओवर कर लिए हैं। अब वर्क को दूसरी साइड पे टर्न करेंगे और सेम गैप में फोर टाइम्स में आपको लुप्स बना लेनी है। बहुत आसान है इसको बनाना, बस थोड़ा सा ध्यान लगा के आपने हर पॉइंट को समझना होता है। बाकी जब आप एक से दो रो बना लेंगे तो ईज़िली आप इसको जितना चाहें बड़ा या फिर छोटा प्रोजेक्ट आप बना रहे हो तो आप अपने हिसाब से इसको बना सकते हो। ओके, अब देखिए नेक्स्ट भी आपको five double triple crochet count करके जो हमारा फाइव डबल ट्रिपल क्रोशिया के बाद गैप होगा ना, आप गैप बस कह लें, आप इसको इस तरीके से बना लेंगे। तो यहाँ पे डालेंगे हम स्लिप स्टिच से इसको बंद करेंगे। सेकंड डिज़ाइन को बंद करने के बाद इसके ऊपर रिपीट आपको दो चैन लेनी है और सेम गैप में डबल क्रोशिया बनाना है। तो फिर इस तरीके से आपने हर दो चैन और वन डबल क्रोशिया के गैप में हमें डिज़ाइन को जो है बना लेना है। सेम तरीके को फॉलो करते हुए हम डिज़ाइन की रो को पूरा कंप्लीट करके आपको दिखाते हैं। डिज़ाइन की रो हमने बना ली है। अब लास्ट का जो डिज़ाइन है इसे आपने किस तरीके से ज्वाइन करना है यहाँ पे ध्यान से देखिए। देखिए यहाँ भी हमें five double triple crochet count करके अलग कर लेनी है और जो लास्ट का ये वाला आपको गैप दिखे इसमें हम डालेंगे। ठीक है, स्टार्टिंग में जो दो चैन हम एक्स्ट्रा बनाते हैं ना तो फिर दो लूप्स हमारे एक फर्स्ट साइड से और एक सेकंड साइड से एक्स्ट्रा बन जाते हैं। लास्ट का डिज़ाइन हमने स्लिप स्टिच से बंद किया। अब इसी लूप में जो हमारा क्रोशिया में है हम कलर चेंज कर लेंगे। एक चैन लगा के हम वर्क को दूसरी साइड पे घुमा लेंगे। और देखिए जहाँ पे हमने अपनी चैन बनाई है ना सेम स्टिच में डालेंगे, स्लिप स्टिच करेंगे।
स्लिप स्टिच करने के बाद हमें इसके ऊपर फाइव चेन काउंट करके बनानी है। One two three four five. Five chain लेने के बाद नेक्स्ट डिज़ाइन के बीच में जो हमने स्लिप स्टिच किया था, अब इसी स्लिप स्टिच में हम डालेंगे और सेम इसके ऊपर हमें स्लिप स्टिच कर लेना है, यानी फाइव चेन को हम स्लिप स्टिच से ज्वाइन कर लेंगे। ओके, अगेन हमें फाइव चेन लेनी है, one two three four and five. और डिज़ाइन के बीच में जहाँ पे हमने स्लिप स्टिच से अपने डिज़ाइन को ज्वाइन किया है, तो इसी स्लिप स्टिच में जो बीच बीच में हमने बनाया है डाल के स्लिप स्टिच से इस फाइव चेन को हम लॉक करते जाएंगे। रिपीट हमें फाइव चेन लेनी है। तो जितना भी आपका आपका डिज़ाइन है और बीच बीच में स्लिप स्टिच है, उतनी बार आपने फाइव फाइव चेन लेते हुए स्लिप स्टिच से इसको ज्वाइन करते जाना है। लास्ट के स्टिच में भी हम स्लिप स्टिच से फाइव चेन को ज्वाइन करेंगे। इसके बाद हमें फाइव चेन लेनी है। फर्स्ट अपना डबल ट्रिपल क्रोशिया बनाने के लिए हमें फाइव चेन लेनी है। तो जो फाइव चेन है स्टार्टिंग में, इसे हम एज आ डबल ट्रिपल ही काउंट करेंगे, डबल ट्रिपल क्रोशिया काउंट करेंगे, ठीक है। फाइव चेन बनाने के बाद हम वर्क को दूसरी साइड पे टर्न करेंगे और जो फाइव चेन के हमारे ब्लॉक बने हुए हैं, अब इसमें हमें डबल ट्रिपल क्रोशिया की जो लूप्स हैं वो बनानी हैं। हर फाइव चेन के ब्लॉक में हमें फाइव ही डबल ट्रिपल क्रोशिया के जो लूप्स हैं वो बना के कंप्लीट करनी है। फर्स्ट वाले ब्लॉक में हमारे छः डबल ट्रिपल क्रोशिया बनी हैं, ठीक है। सिक्स हमने डबल ट्रिपल क्रोशिया फर्स्ट वाले ब्लॉक में बनानी है और सिक्स डबल ट्रिपल क्रोशिया हमें लास्ट के ब्लॉक में बनाने हैं। बाकी बीच वाले जो हमारे ब्लॉक हैं उसमें आपको फाइव ही काउंट करके डबल ट्रिपल क्रोशिया के जो लुप्स हैं वो बना के पूरे कंप्लीट करते जाना है, ठीक है। यहाँ पे देखिए छः हैं फर्स्ट वाले ब्लॉक में और जो बीच वाले ब्लॉक में हैं वो पाँच हैं। आगे भी हमने पांच बनाए हैं तो पांच पांच ही आपको बनाते जाना है। बस लास्ट का जो गैप है इसमें भी आपको छः ही करनी है। जैसे हमने स्टार्टिंग वाले ब्लॉक में छः बनाए हैं तो लास्ट के ब्लॉक में भी आपको छः ही डबल ट्रिपल क्रोशिया बना लेनी है। इस बात का अपने ध्यान रखना है।
ओके, इसके बाद हम इसकी जो नेक्स्ट रो बनाएंगे ना, वो एक चैन लगा के वर्क को दूसरी साइड पे टर्न करना है और फर्स्ट वाले स्टिच में डालेंगे सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, नेक्स्ट वाले स्टिच में भी सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। तो ये वाली जो रो है ये हम सिंगल क्रोशिया पे पूरी बना के कंप्लीट कर लेंगे। इसके बाद जो हमारी नेक्स्ट रो बनेगी तो फिर इसमें हम डिज़ाइन डालेंगे। दो चैन लगा के वर्क को दूसरी साइड पे आपने टर्न कर लेना है और फर्स्ट वाले स्टिच में पहले आपको डबल क्रोशिया बनाना है सेम स्टिच में जहाँ पे हमने दो चैन लगाई हैं। एक चैन लगा के हम वर्क को दूसरी साइड पे टर्न कर लेंगे और फिर सेम तरीके से हम अपनी लुप्स लेंगे सेवन टाइम्स में। अब हमें दो दो लुप्स करते हुए इसको पूरा कंप्लीट कर लेना है। वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन और लास्ट में एट, क्योंकि एक लूप्स हमारा ऑलरेडी क्रोशा में होता है और साथ हम सर्कल में बनाते हैं। अब सेकंड साइड पे हमें फोर टाइम में अपने लूप्स लगानी है। अगेन हमें दो दो लूप्स करते हुए फोर टाइम में अपने जो लूप्स हैं वो ओवर कर लेनी है। लास्ट के जो दो लूप्स हैं आपको फर्स्ट जो लूप्स है सेकंड लूप्स में से निकाल लेना है। ठीक है, अब आपने five double triple crochet count करके इस तरीके से स्लिप स्टिच कर लेना है और अगेन हमें दो चैन और वन डबल क्रोशा करना है। फिर सेम सर्कल में एक चैन लगा के वर्क को दूसरी साइड पे टर्न करना है और सेम हम डिज़ाइन रिपीट बना लेंगे। तो बहुत आसान सा ये डिज़ाइन है फ्रेंड्स, आपने ट्राई ज़रूर करना है इसको।
लास्ट में हमारे पास दो लूप्स हैं। अब फर्स्ट लूप्स को हम सेकंड लूप्स के बीच में से ओवर कर लेंगे और फिर हमें पांच डबल ट्रिपल क्रोशा काउंट करके पांचवा जो हमारा गैप है इसमें हम अपने डिज़ाइन को ज्वाइन कर लेंगे। इजी एंड ब्यूटीफुल हमारा क्रोशिया 3D पैटर्न कंप्लीट हो चुका है। आप किसी भी प्रोजेक्ट में इसको यूज़ कर सकते हो। तो वीडियो को आपने अगर अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हाँ, चैनल को भी प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। इंशाल्लाह हम आपको मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए डिज़ाइन के साथ। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।